नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study With Rahish में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं inter railway own request transfer के रिगार्डिंग। दोस्तों ministry of railway railway board के द्वारा ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया है, जहां दोस्तों अगर आप रेलवे में जॉब करते हैं या रेलवे के जॉब के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वीडियो आपके लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण होने जा रहा है, क्योंकि जब आपको जॉब लगेगा तो दोस्तों सेकेंड जो प्रायोरिटी रहेगा कि अपने घर के नज़दीक जॉब करें, क्योंकि स्टार्टिंग में जब जॉब नहीं मिलती है तो अभ्यर्थी सोचते हैं कि देश के किसी भी कोने में जॉब लग जाए, और दोस्तों जब जॉब मिलती है तो दूसरा जो रहता है प्रायोरिटी कि अपने घर के नज़दीक जॉब करें। और दोस्तों इसका एक ही उपाय है inter railway own request transfer. और दोस्तों 2023 में फाइनली इसमें बहुत ही बड़े बदलाव कर दिए गए हैं। यहाँ पे आपको फुल एनालिसिस करने वाला हूँ कि आपको ऑनलाइन आवेदन कैसे होगा, आपके कितने दिनों में रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र एक्सेप्ट किए जाएंगे, आप कितने दिनों में घर के नज़दीक पहुँच पाएंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ध्यानपूर्वक सुनें। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें कि फ्यूचर में लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सके। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये लेटर नंबर है, यहाँ पे देख सकते हैं टी आर थर्टी यहाँ पे लास्ट में है। यहाँ पे सभी जनरल मैनेजर या पर्सनल ब्रांच को लिखा गया है, all general railway and PU. दोस्तों यहाँ पे सभी जोनल रेलवे को और पीयू यूनिट्स को लिखा गया है। सब्जेक्ट यहाँ पे देख सकते हैं मेंशन किया गया है timeline for the inter railway own request transfer. दोस्तों यहाँ पे ऑन रिक्वेस्ट ट्रांसफर के यहाँ पे टाइमलाइन जारी किए गए हैं। यहाँ पे मेंशन किया गया है the existing process of inter railway transfer is currently devoid of strict timeline for completion of various stages. तो दोस्तों जो पहले ऑन रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र के जो रूल थे उसको यहाँ पे डिवाइड कर दिया गया है, यानी वर्तमान में उसे समाप्त कर दिया गया है और उसके जगह स्ट्रिक्ट टाइमलाइन कंप्लीयंस इसका वेरियस स्टेज में स्टार्ट किया गया है। यहाँ while the human resource management system H R M S facility these transfer. दोस्तों यहाँ पे जो अभी प्रोसेस चल रहा है hrms के थ्रू ही चल रहा है और लोगों दोस्तों आगे भी hrms के थ्रू ही चलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं transfer the absence of defined timelines, जो डिफाइंड टाइमलाइंस नहीं था इसके कारण यहाँ पे देख सकते हैं led to lack of efficiency and transparency in the process involved, जिसके कारण यहाँ पे देख सकते हैं इफिशियंसी और ट्रांसपेरेंसी इसमें कुछ भी नहीं था। आप लोग यहाँ कुछ नहीं पता था कि आपको जो ऑन रिक्वेस्ट ट्रांसफर है कितने दिनों में कंप्लीट होंगे। और दोस्तों यहाँ पे जिसका मुख्य कारण है कि बहुत से अभ्यर्थी यहाँ पे अप्लाई करते थे और यहाँ पे कोई टाइम लिमिट नहीं था और आपका फाइल जो था पेंडिंग लंबे समय तक चलता था। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ भी आपको जानकारी नहीं प्राप्त होता था कि आपका कितने दिनों में ये कंप्लीट होंगे, कोई भी ट्रांसपेरेंसी नहीं था। और दोस्तों इसी के देखते हुए यहाँ पे बदलाव किए जा रहे हैं। आगे देख सकते हैं recognising the need for a more streamlined regulated approach, board have decided to adopt following biannual timelines on on request transfer. तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे रेलवे बोर्ड द्वारा एक नया बाइनुअल टाइमलाइन एक्सेप्ट किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं ऑन रिक्वेस्ट के रिगार्डिंग, और यहाँ पे पूरा डिटेल्स देख सकते हैं, आपको एक एक करके मैं बताने वाला है। जैसे फर्स्ट नंबर पर उन्होंने मेंशन किया है division units to assess Provisional number of staff and categories who can spared that is divisions to make a action plan for inter railway on request transfer. यहाँ पे दोस्तों जो डिवीजन है, जो यूनिट है, यहाँ पे प्रोविजनल स्टाफ का यहाँ पे लिस्ट तैयार करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी, उसके कैटेगरी तैयार करेंगे, who can spare division make के एक्शन प्लान। और दोस्तों सारे डाटा तैयार करके यहाँ पे एक एक्शन प्लान तैयार करेंगे ऑन रिक्वेस्ट के रिगार्डिंग। और दोस्तों इसका जो टारगेट रखा गया है, टारगेट डेट रखा गया है कि हर साल फर्स्ट साइकिल में आपको 10 अप्रैल को जारी किया जाएगा और दोस्तों सेकंड साइकिल में आपको यहाँ पे एक्शन प्लान जो तैयार होगा 10 अक्टूबर को तैयार होगा। तो दोस्तों आपको इसके पहले यानी अब 10 अप्रैल से पहले आप लोग का यहाँ पे रिक्वेस्ट मांगा जाएगा, कंसेंट मांगा जाएगा और उसके बाद यहाँ पे एक्शन प्लान तैयार होगी और दूसरा जो है आपको 10 अक्टूबर को तैयार होगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखें, यहाँ पे सेकंड नंबर पर है division unit to convey consent for accommodating the staff of reject और रिक्वेस्ट। तो दोस्तों डिवीजन जो है, ये यूनिट है, आपके कंसेंट, आपके रिक्वेस्ट को यहाँ पे जांच करेगी कि आपको रिजेक्ट करना है कि यहाँ पे उसका रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करना है। और इसका जो टारगेट रखा गया है फर्स्ट साइकिल में आपको 30 अप्रैल रखा गया है और सेकेंड साइकिल में आपको 30 अक्टूबर रखा गया है। वही यहाँ पे, यहाँ पे थर्ड नंबर पर देख सकते हैं final plan of division for on request transfer to be prepared by division. दोस्तों फाइनल जो प्लान जो है आपका डिवीजन के द्वारा प्रिपेयर्ड किया जाएगा based on decision received from division unit. किसके आधार पर? तो डिसीजंस जो होंगे डिवीजन का और यूनिट्स का होंगे उसके आधार पर होंगे। यहाँ पे देख सकते हैं cases rejected by division to be accounted for by the transferring division. तो दोस्तों ये जो डिसीजन लिया जाएगा, जैसे में आपने यहाँ पे रिक्वेस्ट लगाया कि हम दिल्ली डिवीजन में हैं, हम पटना जाना चाहते हैं, ई सी आर डिवीजन में जाना चाहते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे वहाँ से आपको कंसेंट मांगा जाएगा, वहाँ से पता किया जाएगा कि वहाँ पे आप जाने के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं, वहाँ सीटें खाली हैं कि नहीं, इसके आधार पर यहाँ पे फाइनल प्लान तैयार किया जाएगा। आगे देख सकते हैं division and necessary further go down the priority list and advise other division unit. और दोस्तों अगर आप प्रायोरिटी देते हैं, जैसे मान लीजिए दिल्ली डिवीजन में है और आप जाना चाहते हैं कहीं दूसरे जगह, तो आप हो सकता है कि आप 2-3 डिवीजन का यहाँ पे सीक्वेंस दें। तो दोस्तों उसके आधार पर यहाँ पे वहाँ पता किया जाएगा कि उस डिवीजन में सीटें खाली है कि नहीं। अगर उसमें नहीं खाली है तो जो आप अगर उसके बगल में जो आप डिवीजन दिए हैं उसमें खाली की नहीं है। दोस्तों जहां भी आपको सेट होगा वहां पे आपको फाइनल कर दिया जाएगा। और इसका जो टारगेट रखा गया है आपको 10 से 20 मई एवरी ईयर रखा गया है। और सेकेंड साइकिल में आप 10 से 20 नवंबर एवरी ईयर रखा गया है। यहाँ पे देख सकते हैं next set of divisions where staff is to be transfer to give consent for accommodating और रिजेक्ट। तो दोस्तों आप जिस जोन में रिक्वेस्ट करेंगे जाने के लिए वहां आपको पहले फाइल भेजा जाएगा, उसके बाद वहां से जैसा ही आपका डिसीजन आता है कि आप लोग को आपको बुलाना है या नहीं बुलाना है, उसके आधार पर आपको यहाँ पे एक्सेप्ट या रिजेक्ट किया जा सकता है। यानी दोस्तों आप यहाँ से मान लिया जाए कि आप नॉर्दर्न डिवीजन से आपने रिक्वेस्ट लगाया कि हमें साउथर्न रीजन में जाना है, तो दोस्तों आपके फाइल वहाँ पहुँचेंगे hrms के थ्रू ही, वहाँ एक्सेप्ट अगर कर लेते हैं तो दोस्तों उसके आधार पर आप लोग को इकतीस मई के आसपास में, इकतीस मई एवरी ईयर को आपको फर्स्ट साइकिल में और सेकंड साइकिल में आपको तीस नवंबर को जारी कर दिया जाएगा कि आपका जो रिक्वेस्ट है एक्सेप्ट किया गया है कि रिजेक्ट कर दिया गया है। और दोस्तों उसके बाद में यहाँ पे फाइनल जो है आपको कर दिया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं फिफ्थ नंबर पर है the cycle to be continue till तीस छः और तीस बारह। यहाँ पे देख सकते हैं transfer request transfer stopped for three months, यहाँ पे लास्ट में आपको तीन महीने के लिए स्टॉप कर दिया जाएगा। और देख सकते हैं रिलीविंग बाय तीस नौ एंड फर्स्ट साइकिल और तीस तीन ऑफ सेकेंड साइकिल। और दोस्तों यहाँ पे तीस सितंबर और यहाँ पे तीस मार्च को यहाँ पे एवरी ईयर आपको यहाँ पे रिलीव कर दिया जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे मात्र छः महीने का ड्यूरेशन रखा गया है, छः महीने में आप लोग को यहाँ पे फाइनल कर दिया जाएगा। अब दोस्तों आप लोग को सवाल उठ रहे होंगे कि सर हम भी अप्लाई कर सकते हैं क्या, इसके लिए टाइम बॉन्ड कितने हैं, कितने साल का सर्विस पीरियड होना चाहिए। दोस्तों आप लोग को पूरा एक एक करके क्लियरिफाई करना चाहते हैं कि सर्विस पीरियड कितना होते हैं। दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि जो ट्रांसफ़र के रूल होते हैं ये कई एक प्रकार के होते हैं। दोस्तों ये जो पाँच साल रखा गया था रूल यहाँ पे देख सकते हैं जो लागू किया गया था न्यू दिल्ली डेटेड दस दो दो हज़ार सत्रह में रूल बना था कि आपका मिनिमम जो सर्विस पीरियड होना चाहिए पाँच साल होना चाहिए। लेकिन दोस्तों सभी ट्रांसफर में ये रूल लागू नहीं होता है। देख सकते हैं यहाँ पे सब्जेक्ट मेंशन किया गया था comprehensive transfer policy exemption from five year service condition. तो दोस्तों जो फाइव ईयर सर्विस कंडीशन है सभी ट्रांसफ़र पे नहीं होते हैं। दोस्तों ट्रांसफ़र भी कई एक प्रकार के होते हैं। एक होते हैं आपको यहाँ पे म्यूचुअल ट्रांसफ़र होते हैं, एक होते हैं Spouse ग्राउंड होते हैं, एक own request transfer होते हैं। दोस्तों पाँच साल के जो मिनिमम सर्विस कंडीशन जो अप्लाई होता है आपको inter zonal on request transfer में होता है। यानी दोस्तों आप एक जोन से दूसरे जोन में जा रहे हैं तब एक कंडीशन अप्लाई होता है। अगर आप Spouse ग्राउंड पे ट्रांसफ़र ले रहे हैं तो आपको ये पाँच साल के जो मिनिमम कंडीशन है सर्विस का है वो लागू नहीं होगा। वही म्यूचुअल अगर लगा रहे हैं तो म्यूचुअल में आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप कभी भी लगा सकते हैं। वही दोस्तों डिवीजन के अंदर ही ट्रांसफ़र करवा रहे हैं तो आपको ये रूल लागू नहीं होगा, आपको पाँच साल सर्विस पीरियड नहीं चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कौन से ट्रांसफ़र में ये पाँच साल की लिमिट लगती है। दोस्तों अब बात करते हैं कि किस किस कंडीशन में पाँच साल के मिनिमम सर्विस पीरियड लागू नहीं होते हैं। पहला जो है म्यूचुअल एक्सचेंज बेसिस, तो आप लोगों को बता ही दिए। दूसरा Spouse ग्राउंड पर है। तीसरा यहाँ पे देख सकते हैं railway servant who are care give to the disable child. तो दोस्तों अगर आपके डिसेबल चाइल्ड है तो उसके केयर करने के लिए आप करवा सकते हैं, इसके लिए लागू नहीं है। और यहाँ पे देख सकते हैं फिजिकली हैंडीकैप्ड रेलवे सर्वेंट, अगर दोस्तों आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो आपके ये जो पाँच साल के मिनिमम सर्विस है आपको पे लागू नहीं होगा, आप पहले भी ट्रांसफ़र ले सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग के ये समझ में आ गया हो कि किस कंडीशन में आप पाँच साल से पहले ट्रांसफ़र ले सकते हैं। तो दोस्तों अब ऑन रिक्वेस्ट की प्रक्रिया बहुत ही सरल कर दिया गया है। आप आसानी से आप hrms के माध्यम से घर बैठे आप ये प्रोसेस कंप्लीट करवा सकते हैं और मात्र छः महीना में, जी हाँ दोस्तों, मात्र छः महीना में आप अपने घर के नज़दीक पहुंच सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे रेलवे द्वारा एक बहुत ही बड़ा अच्छा काम किया गया है, क्योंकि यहाँ पे हज़ारों की संख्या में सभी जोनों से एक जगह से दूसरी जगह कर्मचारी ट्रांसफ़र होना चाहते हैं और फाइनली यहाँ पे उनका सोल्यूशन ढूंढ लिया गया है। अब ऑनलाइन जो आपका ट्रांसफ़र होगा, ऑन रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र होगा, उसमें बहुत ही कम समय लगेंगे। आपको timeline फिक्स कर दिया गया है, आपको उसी समय आपको ट्रांसफ़र मिल जाएगी। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी अपडेट कहा जा सकता है। आपको अपडेट कैसा लगा? अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।